एक और सवाल, ये जो डिनर आयोजित किया गया था उसको भी लेकर कांग्रेस पार्टी के भीतर बवाल चल रहा है।
देखिए, मुझे लगता है
अधीर रंजन चौधरी कह रहे हैं ममता बनर्जी क्यों चली गई वहां पर, अमित शाह और योगी जी के साथ डिनर पर क्यों बैठ गई, जबकि उनके अध्यक्ष को बुलाया नहीं गया था, जबकि आके हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री भी वहां पर पहुंचे हुए थे, नीतीश कुमार भी पहुंचे हुए थे, जिनके साथ खिलखिलाती हुई तस्वीरें सामने आई जो बाइडेन और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। तो ये तस्वीरें भी कांग्रेस पार्टी के नेताओं को क्यों चुभ रही हैं? Alok Sharma ji,
अभी मदद है भाई, अभी मदद है।
दोस्तों, G20 पर हो रही आज की डिबेट में Alok Sharma ने godi media को अच्छे से सबक सिखाया। Alok Sharma ने आज डिबेट में चित्रा को सरकार की अंधभक्ति करने पर खूब लटार लगाई। कांग्रेस के प्रवक्ता इतने गुस्से में मैडम की धुलाई कर रहे थे कि एक पल को लगा कि मैडम अब रो देगी, फिर भी बेशर्मी से चित्रा सरकार का बचाव करते हुए भक्ति कर रही थी। उसके बाद तो आलोक हाइपर हो गए और मैडम की सारी गोदीगिरी निकाल दी और लास्ट में मैडम को Alok Sharma का माइक बंद करना पड़ा। चलिए आपको आगे की डिबेट दिखाते हैं।
एक दो बार और रिपीट करना हो तो आप कर सकते हैं। वैसे
Alok Sharma ji प्लीज, अब ज्यादा हो रहा है। Alok Sharma ji, मैं आपकी इज्जत करती हूं, इसका मतलब यह कतई नहीं होगा कि आप इस तरह की टिप्पणी करेंगे।
मुझे लगता है चित्रा जी, चित्रा जी, चित्रा जी ज्यादा नहीं हो रहा है, Chitra जी ज्यादा नहीं हो रहा है।
Alok Sharma ji, ये बहुत ज्यादा हो रहा है, बहुत ज्यादा हो रहा है।
चित्रा जी आप भी,
अब आप तथ्यों पे जवाब ना देके डाइवर्ट कर रहे हैं, विषय को डाइवर्ट कर रहे हैं।
मुझे लगता है मीडिया के कुछ साथियों ने भी बहुत ज्यादा कर रखा है हमारे साथ, इसलिए भी हमें कहना पड़ता है। हमारे साथ भी बहुत ज्यादा हुआ है। हमारे प्रवक्ता आप ही के चैनल पर बैठते हुए अपनी जिंदगी को छोड़कर चले गए।
सर, ये इन तस्वीरों पर, इन तस्वीरों को
वापस आता हूं मैं, आप सुनिए जरा, थोड़ा सा रहम आप भी रखा करें, विपक्ष हैं हम, कोई बाहर के नहीं, विदेशी नहीं है हम लोग। शांति से सुनिए जरा, विदेश नीति पर बात करता हूं मैं।
Alok Sharma ji, आप कहां की बातों को कहां लेकर जा रहे हैं? आप अपना टोन पहले ठीक करें सर।
विदेश, मैं प्लीज आ रहा हूं, मैं फिर आ रहा हूं।
आप एक चैनल की एंकर से बात कर रहे हैं सर, ये तरीका नहीं होता है।
मैं
Alok Sharma ji, मैं बहुत विनम्रता से बोल रही
आप कह रहे हैं विनम्रता से, मैं तो हाथ जोड़ के कह रहा हूं कि आजकल आप ही लोग देश चला रहे हैं, एंकर लोग, हमें बोलने तो दो कम से कम। पूरे शो को घर जाके देखिएगा चित्रा जी, आप मुझे बोलने पर क्यों मजबूर होना पड़ा। वापस आता हूं, मालदीव और श्रीलंका में चाइना का इतना इंफ्लुएंस बढ़ा, हम उसको नहीं रोक पाए, लेकिन अफ्रीका में हम ऐसा कर देंगे, 20 साल में हम ऐसा कर देंगे। अरे भाई, आप केवल ये बताइए बर्मा में क्या हुआ, उसको रोक पाए? और वो तो सब छोड़ दीजिए, नेपाल जो हमारा सबसे अच्छा पड़ोसी था, नेपाल में उनका संविधान भी चीन से छपकर आया, और जो 62 दिन का मधेशी आंदोलन हुआ उसके अंदर क्या देश की भूमिका रही, सबसे फेल विदेश नीति इस देश के प्रधानमंत्री के समय कार्यकाल के अंदर रही है। रशिया हमारा सबसे अच्छा दोस्त था, आज वो पाकिस्तान के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, लेकिन मोदी जी तो विश्व गुरु हैं, हमें बोलने भी मत दो आप लोग।
हूं। रशिया के मुद्दे पर क्या कामयाबी नहीं हासिल हुई है?
विदेश नीति के नाम पर भट्टा बैठा दिया इस सरकार ने बिना बुलाए।
आप सोचिए, पश्चिमी देश लगातार दबाव बना रहे थे, उसके बावजूद यहां पर रशिया का नाम नहीं यूक्रेन के साथ शामिल कराया गया।
एक मिनट वापस आ रहा हूं
प्रधानमंत्री जी की ओर से भी और भारत सरकार ने जो कोशिश की उसमें कहा गया कि G20 आर्थिक उद्देश्य के लिए बनाया गया संगठन है। रशिया को लेकर हिंदुस्तान का स्टैंड साफ रहा Alok Sharma ji, और रशिया भी तारीफ करके गया है।
मैं फिर कहूंगा रशिया से कच्चा तेल, एक मिनट सुनिए जरा, सुनिए ना, रशिया से भी सब कुछ हुआ, लेकिन रशिया पाकिस्तान के साथ मिलिट्री एक्सरसाइज करता है, यह भी सच है, ये पहले नहीं हुआ कभी भी इतिहास में, लेकिन अब हुआ मोदी जी के आने के बाद। नेपाल जितना हमसे आज दूर है और चीन की गोद में है, इतना कभी नहीं हुआ, लेकिन मोदी जी तो विश्वगुरु हैं।
हाँ
मुझे लगता है कि तथ्यात्मक देखना चाहिए कि किस तरह से आज लेफ्ट और राइट में कोई डिवाइड तो नहीं हुआ है।
ठीक है, फिर मैं भी एक तथ्य बता देती हूँ, उसके बाद सुधांशु जी जवाब देंगे। सर, एक तथ्य यह भी है कि हमारी ही देश की प्रधानमंत्री एक वक्त पर बिल्कुल बोलूंगी सर, ठीक है, इनका ऑडियो डाउन किया जाए।
दूसरी चीज, एक मिनट और, आप मेरे बीच में बोलते रहेंगे, आप मेरे पूरे पूरे शो के चित्रा जी आप मेरे तथ्यों के बीच में बोलते रहे।
बिल्कुल बोलूंगी सर, बिल्कुल बोलूंगी। आलोक जी तथ्यों पर बात कर रही हूं और आपको सुनना पड़ेगा।
हाँ, ऑडियो डाउन करवा दीजिए, बिल्कुल बिल्कुल ऑडियो डाउन करवा दीजिए, आप बिल्कुल ऑडियो डाउन करवा।
Alok Sharma जी सुनिए आप मेरी बात, आप मेरी बात सुनिए सर, आप मेरी बात सुनिए। आप इस तरह से, और मुझे लगता है कि G20 का जो आयोजन हुआ है, दो शब्द अगर उस पर भी तारीफ की आप कह देते तो मुझे लगता है कि शायद हमारे ये कार्यक्रम सफल हो जाता। हमेशा एक ही नजरिए से किसी चीज को नहीं देखना चाहिए।
बहन डर गई, बहन डर गई, बहन डर गई।